and welcome back to Zohr ka Jhode World Cup 2023 special right now we are talking about where would the Pakistan cricket team campaign go now? कहां जाएगी अब Pakistan cricket team की campaign? जिस तरहां कल शिकस्त हासल हुई अगवानिस्तान के अग्यान सो उस हवाले से discussion हुई हमारी और हम बात यही कर रहे थे कि यू ऐसा हुआ? तो एक रीजिन जो के यूसुफ ने हमें का बेकोज हम तो अभी तक यह सोचे थे कि इस बोलिग और फीलिग इस बाद बोलिग और फीलिग दाट टुक दाट गेम अवे फ्रम अस बट एक नया परस्पेक्टिफ जो यूसुफ आप ने दिया कि इस बैटिंग अगर हम प्रेस आफाइं एंडिया केज्ब आग्यां ज謹न यही का कि हम कोशिश करेंगे आज बहूं यह अच्छा केले वह में सीखेंगे मैं वापिस यूसफ आपकी तरफ आउंगी हम सीखेंगे हम कप सीखेंगे बैटिंग की बात की बैटिंग की बात की कन्फूजन आपको बाबर आजम की भी इस पूरी कॉन्वर्जेशन में दिख रही है अग्वानिस्तान फ्लॉरियस बैटिंग क्या हम पाकिस्तान के लिए अंड्री पुटक कुछ कर रहे होंगे वोड़ी है प्लान सबसे पहले तो मैंने ये प्रेस कांफर्स देखी है कल भी थोड़ी सी देखी लेकिए अभी भी मैंने गोर किया कि बहुत परशान लग रहा था सुना रोया भी है और हम सब बाबर के साथ हैं किसी एक बंदे की वैसे नहीं हारते हैं पूरी टीम गेम होती है कोचिंग स्टाफ होता है सब हैं अगर हम लोग भी होते हैं तो हमारा भी जिम्मत है कोई भी है और सबसे पहले तो मेरा खाल हम सब को उसके साथ होना चाहिए गेम हार गेम हार गेम हार जिस हिस्सा है लेकि हम सब दुख में हम सब को अफसोस हुए है अगवानिस्तान से और जो आ रहे हैं फिर उनके एक प्लेयर की स्टेटमेंट आई है वो भी बड़ी दुख वाली है वह भी हमें अची प्यकी है लिए गयल किंगे प्लेयर को चाही पाइश तरह बुख हुए है और प serब हुए है कि बाबर को उ सब दूखמה है और बाबर को लिए किजह व्तहिए करना चाहिए हार जित गेम का है अगले 4 मैच है आप पूरी कोशिश करें पूरी कौम आपे सा लेकि कुछ चीज़े ऐसी है जो हमें इमानदारी से बात करनी चाहिए हम जितने भी लोग पैठे हुए एक देखे वह खुद भी कह रहा है 10-15 रूंस पीछे नहीं कि 10-15 रूंस पीछे नहीं है हम कम असकम 50-60 रूंस पीछे जिस तरह की विकट थी को 4-5 अवर के बाद पाकिस्थानी बंदा निकालके देख ले पूरी कौम निकालके ले जितने बड़े-बड़े प्लेयर बैठे हुए है वो सीधी-सीधी बॉल कर रहा है और साथ हमों में 15 रूंस उसके खिलाफ हुए एक अत्यस टोटल 10 में वह तो 3 अगरों में 16 रूंस पंदरा रूंस ऐसे वह स्टीर का अक रहा किअनका घलियर का जो दर के खौफ है लिए हमारे अंदर कि आउट नहा हैं अगर आउड चाहिए थियर मेरा मक्साध है कि हम्म है निकाल चाहिए। पंदमें नहीं लिए इसम sec ल sinners कर सकते हैं लिए-ग्री अवह उप्हित जिए ना पाधर है, चर-ज आप बैटिंग कोच रहे टीम पाकिस्तान के मतलब इंटेंट की हम इंटेंट इस वेरी फैशनेबल वर्ड जो हम बहुत आराम से यूज करते हैं इंटेंट नहीं इंटेंट नहीं है इंटेंट किस तरह आगे रखनी है कितनी दफ़ा ऐसा हुआ देट मोहमद यूसफ टोल्ड आर बैटर्स के नहीं जी यह इंटेंट रखनी है और ऐसे बैटिंग करनी है और ऐसे फेस करना है आगे आने वाले बोलस को इस वर्ल्ड कप पर आप बैटिंग कोच नहीं है नहीं आगे बिसलीो से को नहीं बता रहे होουμε जदेजा तो अभी आया है जदेजा क्रैट देना शुरू हो गह रहा है यह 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 आगे डौको समully नहीं करने कार दिया कृपः तो है नहीं कर दिया Celine kanssa Land इसमें मेरा एक मेरी राय है तो मेक कन्वसेशन को थोड़ा अगे लिंगराउन करने के लिए यह बिल्कुल यूसफ कह रहा है कि दो दिन में कुछ नहीं कोई डिफरेंस कर पर माइंडसेट चेंज हो जाता है कई दफा नहीं आवाज आने से यह छोटी सी आवाज होती है आप मेरा इंटेंट तब तगड़ा होगा जब मेरा माइंड उसके बात को सुनने को त्यार हो क्योंकि कई दफा आपका बात सुन रहे होते हैं आप पर माइंड आपका कबूल नहीं कर रहा होता है जैसे इंगरन का माइंडसेट चेंज क्यों हुआ उन्होंने स्ट्रॉस जो ऐस बाॉलिंग वरियेशन डिफरेंट हो चुकी है आपके स्किल लेवल बढ़ चुकी है इस में जो हमारी डिसकेशन है ना वेर पाकिस्तान लाग पाकिस्तान डॉसं प्रे आटाकिंग क्रिकेट किया है कल स्पिंण ने अच्छी बाॉलिंग की मैं जिन्दगी में शायद अफ पीछे ले लूँ पीछे ले लूँ यार खुल जाए चौका ना आजे तो दुक्का तो मुझे राम से बिल जाएगा तो मेरे उपर प्रेशर ही नहीं आ रहा है कई दफा मुझे अंडर प्रेशर करो आज इस स्पिनर के मैं भई नहीं स्लिप भी लिया मिडौन भी उपर लिय चाहिए उशदाब और उसामा अच्छी बॉलिंग नहीं का रहे थे मगर उनके उपर प्रेशर तो बिल्ट आप करो डिरिंग मैच के भी आपने सिंगल नहीं दे नहीं चौका खा लो कोई बात में फिर आप आगे तो करोगे ना जब मेरे उपर प्रेशर पता क्या नहीं प पाकिससान टीम और nieuwe इसलिए मैं कहता हूं कि इन जोनासन ट्रोड को भी हमें एप्लेस्मेंट का रहा है किया और यह उससे आर सोचों में धूराए फिलनिंग तो आपको झाना है क्या स्टैंडर्स होना पड़ती है फिललिंग में प्लेडि नहीं है तो यह यह प्रिक कंतान या कोछ करेगा जब यह दकषिए जब आट नहीं पर चुपने की कोशिश कर रहे होते हैं जब आप बहुत अच्छा नहीं सुचरहे बहुत ज्यादा positive नहीं सोच रहे होते और आप boundary line पे खड़े हो किया रहा हम अगवाने सान से हार रहे हैं कोई wicket नहीं गरी हम basically कभी कभार ऐसा लगता है miracles का इंतिजार करते है miracles ऐसे नहीं होते miracles बहादरूं के साथ होते जो बहादर होते जो लड़ना जानते हैं देखे कप्तान नहीं है कप्तान सब कुछ है कप्तान अगर ground के अंदर फिल्डिंग के अंदर जान लगाएगा डाइवे मारेगा ground के अंदर over के बाद बाग के लड़कों को back करेगा support करेगा तो सारी तीम जेल हो जाती है और सारी टीम भागना शुरू जाती है एक्तिव हो जाती है क्यों है इसलिए कर कि कप्तान अगर जान लगा रहा है और दूसरा लड़का जान नहीं लगा रहा तो उसको शर्मिंदगी महसूस हो रही होगी कि एर मेरा कप्तान इतनी जान लगा रहा है मैं क्यों एक्टिव नाहूं मैं क्यों डाइव ना मारूं तो हमारा हूरा होता था मैं कप्तान था मोहमद यूसफ कप्टान थे जो भी कप्टान रह चुके है वो जब ग्राउंड में बागते थे और सब को बैक अप करते रहते थे तो पूरी टीम उठी भी होती थी कप्तान नहीं कर रहा होता था कोई नहीं कर रहा होता था इंजी भाई डाइव मार रहे होते थे तो यकीन मारो हमें शर्मिंदगी होती थे कप्तान डाइव मारना एंजी भई हम क्यूं नहीं मारे हैं हम हर प्लेयर की कोशिश होती है कि अगर कप्तान एफट कर रहा है ग्राउंड के अंदर हमें भी एफट करनी चाहिए तो गूम फिर के चीज़े कप्तान के उपर ही आती है आखिर में तो कप्तान का ही रोल होता है कि इस सरकल के फिल्टरों को आगे रखे प्रेशर डालें फास बॉलर बॉलिंग कर रहे हैं आपकी स्लिप ही नहीं है चार नहीं चाहिए हैं बारा बॉलों पे आपने पॉइंट पीछी लीवी है यार प्रेशर डालो प्रेशर डालो नजर तो आओ कि प्रेशर डाल रहे हैं आस्ट्रेलियंस क्या करते हैं एक विकट दो विकटे गिरती है वो ठक करके हवी हो जाते हैं दूसरी टीम पे जिस तरह पाकिस्तान के खिलाफ हवी हो गए थे इतनी अच्छी partnership लगाने के बाद, तो असल गूम फिर के, कप्तानी जो है, वो बहुत बड़ी honor की बात होती है, वो भी पाकिस्तान टीम, लेकिन वो फूलों का बिस्तर भी नहीं है फिर, कप्तानी पिर हर जगा पिर कप्तानी नजर आता है, जब करते हैं, तो वावा कप्तान, लेकिन जब हो रही होती, तो सारा कुछ कप्तान पर या हेड कोच पर आ रही होती है, चीज़ें, तो इसके लिए, मिले खाल में, एक बहुत बड़ी opportunity है, जिस तरह भी यूसुफ ने काई, कि वर्ल्ड कप खतम नहीं हुआ, हम सब को भी support करना चाहिए, इन्शाला पाकिस्तान टीम भी